हरे कृष्णा दोस्तों, एक बहुत ही अच्छा trading दिन आज खत्म हो रहा है। एक्सपायरी का दिन था निफ्टी का और क्या ज़बरदस्त मूवमेंट्स मिले। सुबह कॉल साइड पे मिला और एंड में अगर किसी ने ट्रेड किया होगा या मार्केट को देखा होगा तो पुट साइड पे भी 10 का 50 और सुबह 20 का 100, तो दोनों साइड पे बुल्स एंड बियर्स को मौका दिया। यहाँ पे आपने सब कुछ कैप्चर करने की कोशिश की होगी तो जो खाया पिया था वो भी चला गया होगा, प्रॉफिट चला गया होगा। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा अगर आपका ओवर trading में प्रॉफिट चला गया। मैंने सुबह प्रॉफिट किया था, उसके बाद डाउन मूव को देखा मैंने, बट मैंने कुछ किया नहीं, क्योंकि मैंने आप लोगों को हमेशा सिखाया कि प्रॉफिट के बाद एक बार को शांति कर लेनी चाहिए। अगर आप हर चीज़ कैप्चर करने की सोचेंगे तो फिर आपका प्रॉफिट भी जा सकता है और कई बार आपका लॉस भी हो सकता है। कल की बात करते हैं, अब कल फ्राइडे है। देखो यहाँ पे आप अगर बैंक निफ्टी का चार्ट खोला हुआ है, अभी निफ्टी की भी बात करूंगा और मैं आपको यहाँ पे थोड़ी सी डिटेल में बात करूंगा मिड कैप की, जिसकी मंडे को एक्सपायरी होती है। तो यहाँ पे देखिए, अगर आप बैंक निफ्टी का एक्शन देखोगे तो गैप अप खुला, खुल के नीचे आ गया, फिर गैप अप खुला, खुल के नीचे आ गया। जब तक इंट्राडे में तेज़ी ना होना बाज़ार में, बाज़ार टिकाऊ मूवमेंट नहीं देता है। सोचिए कोई बिल्डिंग बन रही है जिसमें ब्रिक बाय ब्रिक आप यहाँ पे you know ईंट बाय ईंट बिल्डिंग बन रही है, एक ब्लॉक लगता है, फिर उसके ऊपर एक और ब्लॉक लगता है, फिर एक और, तो ये बिल्डिंग सॉलिड है, इसमें ब्लॉक बाय ब्लॉक बना हुआ है, हर जगह सपोर्ट है। अब सोचिए कोई बीच वाला ब्लॉक को छोड़ दे और उसके कहे कि चल यार ऊंची बिल्डिंग बनानी है, सीधा ऊपर लगा देता हूँ, फिर छोड़ दे और फिर कहे चल यार यहाँ पे लगा देता हूँ। ये ब्लॉक्स अगर टिके नहीं हुए किसी चीज़ पर तो ये बिल्डिंग वीक हो जाएगी। ऐसा ही मार्केट के साथ हो रहा है, क्योंकि मार्केट गैप्स छोड़ छोड़ के ऊपर जा रही है। ये जो मार्केट ऊपर गई है इसमें बहुत कम मोमेंटम इंट्राडे में मिला। आप देखोगे तो ये 2-3 दिन के बाद कुछ भी इंट्राडे नहीं था। यहाँ पे doji doji doji, gap up gap up gap up और आप पहुँच गए 43 पे, गैप अप एंड आप पहुँच गए 43,600 पे। 4 दिन साइडवेज, गैप अप एंड आप पहुँच गए 44 पे, गैप अप एंड आप पहुंच गए 44,300 पे। So this is all gap gap. तो ये सारे गैप्स जो हैं अभी नहीं तो बाद में कभी ना कभी तो फिल करने के लिए मार्केट आएगी। स्ट्रक्चरली इतना अच्छा ये अपमूव नहीं है। और ध्यान रखिएगा, जब भी मार्केट एक बार को डाउन मूव देने वाली होती है ना कोई अच्छा खासा, तो अपमूव बहुत शार्प आते हैं। डाउन मूव से पहले अपमूव बहुत शार्प अगर आता है ना, अपमूव हमेशा होना चाहिए स्लो स्टेडीली। ऐसा अपमूव कभी भी टिकाऊ नहीं होगा, जैसा कि आप देखोगे मिड कैप का है, दगा तक दगा तक दगा तक भाग रहा है, ठीक है। इसका एक लेवल निकाल के कल आपको दिया भी था शायद से मैंने 9484 का। यहाँ पे इसका वीकली रेजिस्टेंस है एक। अगर आप यहाँ पे you know कुछ स्ट्रेटजीज लगाओगे जैसे फिबोनाची एक्सटेंशन या पिवट्स या फिर आप यहाँ पे आ, और भी 2-3 चीज़ें होती हैं जिनकी मदद से निकालोगे तो 94 समथिंग, 95, 96 ये एरिया बहुत टफ रेजिस्टेंस एरिया है। और एक बात आपको मैंने कल बोली थी कि अगर ये सीधी लाइन में भागता रहेगा ना तो फिर ऊपर जाके ओवरसोल्ड हो जाएगा। कल हमारा यही डिस्कशन था कि ये यहाँ पे पॉज ले ले, थोड़ा सा नीचे आ जाए। अगर ये डायरेक्ट भागेगा ऊपर तो फिर बहुत जल्दी ओवर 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 बॉट हो जाएगा, सॉरी ओवर सोल्ड नहीं, ओवर बॉट हो जाएगा। एंड ओवर बॉट मार्केट में फिर इसको शॉर्ट सेलिंग जब आएगी तो जोर से गिरेगा, क्योंकि कभी ना कभी स्टॉक को आज नहीं तो कल, इंडेक्स को आज नहीं तो कल, मूविंग एवरेज के पास सिंपल सा रूल है, आना होता है। तो ये अगर मूविंग एवरेज के पास भी आया तो एक अच्छे खासे करेक्शन को इन्वाइट करेगा। आपने देखा यहाँ पे भी सीधी लाइन की एक रैली आई थी, फिर एक झटके वाला मूविंग एवरेज की तरफ का करेक्शन आ गया था, फिर वहाँ से टाइम पास हुआ था, फिर जाके हमने एक फॉल भी देखा था। सो you know यहाँ पे मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि क्रैश या समथिंग, मैं सिंपल आपको बता रहा हूँ कि कोई भी चीज़ वर्टिकल मूवमेंट देती है मार्केट में तो फिर उसके अंदर शॉर्ट सेलर्स आ जाते हैं। अगर ये रुक रुक के जाए, गिर गिर के बाइंग आए हर लेवल पे, फिर शॉर्ट सेलर वेट करते हैं, वहाँ पे शॉर्ट सेलिंग होना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। तो निफ्टी में अगर हम बात करेंगे तो आज मैंने 800 की कॉल, निफ्टी की उन्नीस आठ सौ की कॉल को बाय भी किया था ड्यूरिंग द डे और ज़बरदस्त मूवमेंट आया, ठीक है। और उसके बाद मैंने उसको सेलिंग भी करी थी टूवर्ड्स द सेकेंड हाफ और वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई, ज़ीरो हो गई। मतलब कि उसको मैंने हाई लगते हुए देखा नब्बे का एंड then मैंने उसको कुछ सिक्सटी के आसपास एंटर किया था एंड विद इन टेन मिनट्स दो रुपये पे आ गई। ये टूवर्ड्स दी एंड की बात है, क्योंकि टूवर्ड्स दी एंड मार्केट में एक बहुत शार्प हमने एकदम से फॉल आता हुआ देखा। जब ये मार्केट ऊपर जा रही थी, निफ्टी का पुट कॉल रेशियो 1.65 के आसपास था। तो मैं नज़र रखता हूँ हर एक चीज़ पे, आप लोगों को भी समझाता हूँ, रखा कीजिए। आज हम लाइव भी कर रहे थे, लाइव में ये वाला जो मूवमेंट आया था बहुत अच्छा मूवमेंट हमने कैप्चर किया था। थर्टी थर्टी फाइव की कॉल्स हंड्रेड तक गई थी। सो बैंक निफ्टी में भी दो सौ की कॉल एक तीन सौ के आसपास गई थी, लाइव मार्केट में दो ढाई घंटे trading करवाई थी। तो यहाँ पे इस तरह का मोमेंटम था। अभी बैंक निफ्टी को अगर आप देखोगे तो बैंक निफ्टी दो दिन से स्ट्रगल कर रहा था और आज इसने इस बॉक्स को नीचे की तरफ ब्रेकडाउन किया। आप देखो बैंक निफ्टी ने 400 के ऊपर मैंने ब्रेकआउट लेवल अपना आइडेंटिफाई किया था, बट 400 के ऊपर ये कभी भी गया ही नहीं और इसने एक तरीके से ब्रेकडाउन करने की कोशिश की है। अभी भी रेंज के अंदर है, बट देखो जितना बड़ा बॉक्स होता है उतना ही बड़ा मोमेंटम मिलेगा अगर मोटा मोटी हम समझें जिस भी तरफ ये टूटेगा। यानी अगर ये बॉक्स ऊपर की तरफ टूटता है तो ऊपर हमें मोमेंटम मिलेगा लगभग लगभग कहाँ तक आप आइडिया लगा सकते हो, चवालीस हज़ार छः सौ, साढ़े छः सौ, सात सौ तक। अगर ये बॉक्स नीचे की तरफ टूटता है तो नीचे फोर्टी थ्री नाइन हंड्रेड, ये जो ये जो गैप छूटा हुआ है ये फिल होने के लिए पूरे पूरे मार्केट को चांस रहेंगे। अब यहाँ पे ग्लोबल मार्केट कैसा करती है उसके हिसाब से ही होगा, बट यहाँ पे अगर ये बॉक्स का इस मूवमेंट में ब्रेकडाउन आ गया है ऐसा मान लें, तो कल मार्केट गैप डाउन भी खुल सकता है। कल अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है, लेट से सौ के नीचे खुलता है, पचास रुपये नीचे, तो दोस्तों यहाँ पे एक सेलिंग का मौका बनेगा पहले, और मार्केट 44,000 के नीचे कहीं पे 43,950 या 900 के आसपास जाकर वहाँ से फिर डिमांड आ सकती है। और अगर ये मूवमेंट कल आता है तो चांसेस विल बी कि फिर मंडे को एक अच्छा खासा अपमूव हमें देखने को मिले। अब सोचिए अगर मार्केट बड़ा गैप डाउन खुल जाती है, बड़े गैप डाउन का मेरा मतलब है यहाँ पे डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ पॉइंट सीधा इस एरिया में कहीं पे खुलती है, तो यहाँ पे हमें ये देखना पड़ेगा कि इधर बायर्स बाइंग कर रहे हैं कि नहीं। अगर यहाँ पे बाइंग आती है कोई स्लो एंड स्टेडीली, तो सेकंड हाफ में वो बाइंग ब्रेकआउट भी ले आएगी। मैं इतना कन्विक्शन से आपको बोल सकता हूँ कि चवालीस पाँच सौ भी आप देखोगे तो उस केस में आप करोगे क्या, अगर मार्केट नीचे खुलती है तो जैसे जैसे ऊपर जाए आज के क्लोजिंग के आसपास आप अपनी पोजीशंस को ऐड कर सकते हो। यानी अगर ये इतना बड़ा गैप डाउन खुल के यहाँ तक आ जाता है तो 130, 140, 150 इस एरिया में अपनी पोजीशंस को आप ऐड कर सकते हो। आपने अगर कुछ नीचे लिया और मार्केट यहाँ आ गई, बेचना मत, ऐड करना, फिर आपको बड़ा मूवमेंट मिलेगा। उसी तरह अगर मार्केट यहाँ पे खुल के टाइम बिताकर ब्रेक डाउन कर रही है तो फिर नीचे ये कहाँ तक जा सकता है, we can not say, because नीचे काफ़ी सारे गैप्स छूटे हुए हैं, नीचे काफ़ी सारे सपोर्ट्स मार्केट ढूंढने की कोशिश कर सकता है अलग अलग लेवल पे, लेकिन आ, फिर ये जो करेक्शन है थोड़ा सा डीप भी हो सकता है। मतलब मार्केट चवालीस हज़ार तोड़ती है अगर और कन्विक्शन से उसके नीचे टिकती है तो फिर नीचे forty three six hundred five hundred भी आ सकती है। एक बार अगर फिर वहाँ तक आ गए ना, फिर ये पूरा मंथ यहीं पे रह जाएगा। मतलब अप मूव आया और फिर एक अच्छा खासा साइजेबल करेक्शन आ गया मिड ऑफ द मंथ, फिर ये जो लेवल्स रेजिस्टेंस बन जाएंगे ना, ये पूरा महीना या आखिरी एक्सपायरी तक नहीं टूटेंगे, फिर जिन्होंने कॉल वगैरह लिया बिल्कुल ट्रैप हो जाएंगे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो बैंक निफ्टी अगर कल लेट से गैप अप खुलता है या इसी बॉक्स के अंदर खुलता है तो यहाँ पे हम इसको कुछ नहीं कर सकते। देखिए ये जो एरिया है इसमें हमें सडनली एक अप मूव या सडनली डाउन मूव आता हुआ दिख सकता है। अच्छी एंट्री तभी होगी या तो ये आपको चौवालीस चार सौ के ऊपर ब्रेकआउट दे और वहाँ पे आप बाय कर सकते हो, उस केस में आपका टारगेट छः सौ से लेकर सात सौ के आठ सौ के एरिया के बीच में रह सकता है। गैप डाउन या ब्रेक ब्रेक डाउन अगर यहाँ पे कहीं पे कोई दिख रहा है जो कि, तो उसमें आपको नीचे का टारगेट हो सकता है। अच्छी एंट्री बनाना, उसके बाद सेफ्टी से काम कीजिएगा। बड़ा गैप डाउन टारगेट हिट हो गया गैप डाउन में you can not do anything. बड़ा gap up chances are very low, क्योंकि इतने बड़े सेलिंग के बाद यहाँ पे इतना बड़ा गैप अप होना, कोई बहुत बड़ी कोई न्यूज़ आएगी तो हो सकता है, अदरवाइज थोड़ा सा डिफिकल्ट है। तो ये मेरा व्यू है बैंक निफ्टी का। निफ्टी की बात करूं तो निफ्टी ने आज के दिन में आप देखोगे ये कितना फास्ट मोमेंटम था, आठ सौ पचहत्तर का हाई लगाया और विद इन थर्टी मिनट्स निफ्टी आठ सौ पचहत्तर से सात सौ बीस, तो ये एक बहुत बड़ा फॉल आया, बट कुल मिला के बीच में बंद हो गए। देखो आठ सौ के ऊपर रेजिस्टेंस का लेवल था, वहीं पे इसने रेजिस्टेंस खाया। अगर आपने कल का वीडियो ध्यान से सुना होगा तो आपको मैंने बोला भी था कि आठ सौ पचास तक मार्केट जा सकती है, सात सौ के ऊपर बाय करना है। मैंने ठीक वही किया आज, करवाया भी वही क्लाइंट्स को सबको। तो सात सौ के ऊपर जैसे ही मार्केट निकली, अगर आप सोचिए यहाँ पे आप कहीं पे एंट्री ले लेते, उसके बाद कुछ भी यहाँ पे डिफिकल्टी नहीं थी। अगर आप बाय करते, ठीक ठाक सा एक छोटा सा स्टॉप लॉस रखते, मार्केट सीधा ऊपर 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 एंड ऊपर ही गई है। तो मैंने आठ सौ के आसपास अपना प्रॉफिट बुक किया था जब ये वाला मोमेंटम आया था। उसके बाद मार्केट काफ़ी देर साइडवेज रही, टूवर्ड्स दी एंड ये ऊपर गई, बट इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया आखिरी के चालीस पचास पॉइंट के लिए। बट यहाँ पे एक जब ये इतना बड़ा कैंडल बन रहा था तो थोड़ा सा सेल करके एक प्रॉफिट किया, वो भी मैंने कॉल सेल किया। तो this is what I did. अब निफ्टी कल क्या कर सकता है, देखिए निफ्टी का हम एक बार को यहाँ पे आवरली चार्ट लगाते हैं, थोड़ी सी चीज़ें आपको और समझ में आएगी। देखिए आवरली चार्ट पे निफ्टी में ये एरिया एक रेजिस्टेंस एरिया, और आपको मैंने लगातार बोला था कि ये जो एरिया है ये निफ्टी का एक पेंडिंग टारगेट है जो आना ही आना है। निफ्टी यहाँ तक आ गया, ठीक है। अभी इस एरिया को अगर निफ्टी निकालता है तो फिर अगले टारगेट्स तो ये ये वाला गैप फिल होने वाला है, बीस हज़ार एक सौ पचास, मतलब बीस हज़ार के ऊपर के ही टारगेट्स हैं, या फिर आ, मतलब ऑल टाइम हाई भी बन सकता है। बट इस एरिया को निकालने के लिए एक करेक्शन मार्केट में आ गया। अब अगर दोबारा निफ्टी इसके ऊपर निकलता है तो वो अनस्टॉपेबल मूवमेंट होगा। तो अब निफ्टी को बाय करने के लिए अच्छा एरिया रहेगा आठ सौ पचास के आसपास। मतलब ज़रूरी नहीं आपको एट फिफ्टी के ऊपर ही बाय करना है, वहाँ पे भी कर सकते हो। बट आपको अगर लगे कि एट फिफ्टी टूट रहा है, माहौल ऐसा बन रहा है, मार्केट आठ सौ के ऊपर सस्टेन कर रही है, तो आप वहाँ पे पोजीशन बना सकते हो with forty fifty rupees stop loss. Target फिर आपको बड़े रखने हैं, ये रखना है कि आठ सौ पचास टूटेगा या नौ सौ पचास भी जाएगा, बीस हज़ार भी जाएगा, वहाँ कहीं पे हम प्रॉफिट बुक करने का फिर वापस सोचेंगे।
तो ये रेजिस्टेंस था, यहाँ से इसका काम हो गया। व्हाट इफ अगर मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस खाया है और यहीं से, जैसे आप देखोगे इधर रेजिस्टेंस खा के गिरना शुरू हुआ, उसके बाद थोड़ा साइजेबल करेक्शन आ गया। वो तभी आएगा जब ये ट्वेंटी पीरियड की मूविंग एवरेज के नीचे जाएगा। देखो इसके ऊपर जब से निकला इसी पे सपोर्ट लेता है, फिर इसके पास आया सपोर्ट ले लिया, इसके आसपास आया सपोर्ट ले लिया, इसको टच किया सपोर्ट लेके गैप अप खुल गया। तो जब तक मार्केट के लिए अगर हम लेवल निकालें नीचे तो बड़ा फॉल निफ्टी में तभी बनेगा वापस जब निफ्टी 650 के नीचे जाता है। तो निफ्टी में अभी सपोर्ट का लेवल 650 पे है, अब निफ्टी 760 पे खुल रहा है। तो कल बैंक निफ्टी में ही फोकस करेंगे ट्रेड करने का ज़्यादा, ठीक है। और निफ्टी को हम लोग थोड़ा देखेंगे। निफ्टी अगर 650 तोड़ देता है आने वाले दिनों में, नीचे कहीं पे क्लोजिंग करता है, तो ये गैप तो पहले फिल होना ही होना है। 430 440 का लेवल तो आराम से हमें देखने को मिल सकता है। हो सकता है निफ्टी यहाँ तक या इस वाले गैप को फिल करने के लिए भी थोड़ा डीप आए, तो ये भी पॉसिबल रहेगा, फिर वहाँ पे मार्केट बिगड़ जाएगा। तो 650 660 इसके नीचे हमें सेल करना है। तो अगर कोई बड़ा गैप डाउन खुलता है 100 पॉइंट का, तो वहाँ पे वेट एंड वॉच कीजिए। उसके बाद फिर अगर वो लेवल पे मार्केट डिमांड आ जाती है, मार्केट निकलने लगती है ऊपर, जैसे बैंक निफ्टी में बताया, तो फिर बाय का व्यू है। बट अदरवाइज ये टूटने पे हम सेल करेंगे, प्राइस एक्शन देख के काम करेंगे। फ्लैट खुलता है, ठीक है, पॉजिटिव है, हल्का सा करेक्शन आना ही था, इतनी बड़ी एक रैली आ गई थी, प्रॉफिट बुकिंग आनी थी, आ गई। इस रैली के आधे के भी नीचे नहीं आए हम। तो इसके अंदर अगर वापस हम ऊपर निकलते हैं आठ सौ eight thirty, eight forty, eight fifty, ये सब एरिया पार होने पे ब्रेकआउट है, फिर बड़ा मूवमेंट हमें ऊपर का मिलेगा। तो निफ्टी वेट एंड वॉच का मामला रहेगा, लेकिन बैंक निफ्टी में हमें एक ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि बैंक निफ्टी में डाउन साइड के टारगेट भी पेंडिंग है और अप साइड में कोई मोमेंटम आया नहीं है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे चार्ट देखते हैं मिड कैप का, मैंने हल्का सा तो दिखाया आप लोगों को। देखिए मिड कैप का ये रेजिस्टेंस लेवल है, फर्स्ट टच हुआ है, टच करके गिरा है, हो सकता है दोबारा टेस्ट करे, हो सकता है थोड़ा उसके ऊपर भी जाए स्टॉप लॉस हंटिंग के लिए। बट अगर ये यहाँ से पहले करेक्शन दे देता है तो फिर, फिर मामला ठीक है, फिर ये ऊपर जाना जा सकता है। पहले अगर ये करेक्शन दे देता है कल तो फिर इसको जाना है ऊपर जा सकता है, ठीक है। बट अगर ये कल मान लीजिए गैप अप खुलता है, खुल के थोड़ा सा और ऊपर जाता है, तो अगेन इसमें आप कॉल सेल कर सकते हो फ्यूचर्स में। अगर आपका थोड़ा सा होल्डिंग कैपेसिटी है, एक डेढ़ परसेंट से आप डरते नहीं हो, आपको दस रुपये का स्टॉप लॉस चाहिए तो फिर तो आई कांट हेल्प, बट अगर आप सौ डेढ़ सौ रुपये से डरते नहीं हो तो you can attempt a selling trade here. Again these are my views, I am not SEBI registered, तो अपने समझ से काम करना है। मैं अब आपको स्टॉक्स भी बताऊंगा, बट अगर आपको मेरा व्यू अपने व्यू से मैच करता हुआ लगे तो ज़रूर ट्रेड करें, कोई भी प्रॉफिट लॉस होगा आपका होगा, ठीक है। एक और हमारा इंडिकेशन मिलता होता है हमें बिटकॉइन से, तो आप देखोगे बिटकॉइन भी थोड़ा सा टॉपिंग आउट, मतलब दो तीन दिन से ऊपर तो गया है, बट पिछले वाले स्विंग हाई को पार नहीं कर पा रहा है। तो हमें देखना पड़ेगा। अभी यहाँ पे आपको बहुत कुछ जब सब पॉजिटिव लगता है तो थोड़ा सा मार्केट कुछ और करती है, जब सब नेगेटिव लगता है तो वहाँ पे अगेन मार्केट कुछ और करती है। नैस्डैक भी आप देखोगे तो अपने रेजिस्टेंस को बिल्कुल जो टच किया रेजिस्टेंस को, वहीं से प्रॉफिट बुकिंग आई है, जस्ट लाइक निफ्टी। अब इसको पार करेगा तो ये भी फिर कंटिन्यू करेगा, आईटी स्टॉक्स भी कंटिन्यू करेंगे, निफ्टी को परफॉर्म करवाएंगे। आईटी निफ्टी आईटी सेक्टर मैंने आपको दिवाली के मुहूर्त दिन से एक दिन पहले भी बताया था, डिटेल में वीडियो में बताया था मैंने, विप्रो ले लो, विप्रो भी अच्छा कर रहा है, तो सब कुछ सही है। और हम यहाँ पे डाउ जोन्स का चार्ट देखोगे तो डाउ जोन्स अभी रेजिस्टेंस पे पहुंचा नहीं है, बट ये मतलब ये एरिया रेजिस्टेंस का ही है, यहाँ पे इसको ये रेजिस्टेंस है, तो इसमें भी थोड़ा सा और ऊपर जाने पे यहाँ पे एक रिजेक्शन अगर आना होगा तो आ सकता है। तो थोड़ा सा अब हम यहाँ पे एक तेज़ी तो आ गई ना अच्छी खासी, एक अपमूव आया, फिर एक साइडवेजनेस आई और उसका ब्रेकआउट आया फ्लैग पैटर्न। तो अभी इसमें थोड़ी सी जगह है और ऊपर जाने की डाउ जोन्स में भी, बट यहाँ पे थोड़ा सा हम कॉशियस रहेंगे। तो अभी हमें यहाँ पे करना क्या है, मैंने आपको लेवल्स बता दिए बाय के सेल के, उनके ऊपर ही हम काम करेंगे, ब्रेकआउट्स पे ही काम करेंगे, ऊपर हो चाहे नीचे हो। अगर बड़ा गैप डाउन या गैप अप खुला तो गैप अप में वेट एंड वॉच, पर गैप डाउन खुलता है तो वहाँ पे सपोर्ट पे खुल रहे होंगे, तो उसको फिर हम देखेंगे कि किस तरह से प्राइस रिएक्ट कर रहा है, देख के समझ में आएगा। अब यहाँ पे कुछ स्टॉक्स की बात करते हैं। देखिए यहाँ पे आज आईटी स्टॉक्स का दिन था, क्लियर कट। आईटी स्टॉक्स में आप देखोगे टीसीएस ने नीचे एक रेंज बनाई थी और जितनी बड़ी रेंज बनाई थी इस रेंज का इतना बड़ा टारगेट होता है उतना टारगेट इसने दे दिया। तो टीसीएस ने बहुत अच्छा किया, एक फॉल आया था उसके 50% का रिट्रेसमेंट भी दे दिया। अब इसको देखेंगे यहाँ से ऊपर जाता है कि नहीं जाता, बट जस्ट शोइंग कि आज कितना अच्छा परफॉर्मेंस आईटी स्टॉक्स में था। तो मैं 3 दिन से आपको रिकमेंड कर रहा हूँ लगातार मेरा दिवाली पिक विप्रो। इसके अंदर अभी भी आप बाइंग कर सकते हो क्योंकि इसमें अभी भी ये गैप फिल होना बाकी है, इसमें थोड़ी जगह बाकी है compare to T C S and I T C S and Infosys. तो यहाँ पे अभी भी आपको 405 406 के टारगेट पेंडिंग है। मेरा 400 का टारगेट था, 380 के आसपास एंट्री थी। मैंने यहाँ पे अपना, आ, मैंने फ्यूचर्स में भी लिया हुआ, कैश में भी। तो फ्यूचर्स वाला मैंने बुक कर लिया आज और कैश वाला मेरे पास पड़ा हुआ है। अभी अगेन यहाँ पे अगर पॉज लेकर ब्रेकआउट करेगा तो मैं री एंट्री कर लूँगा। अगर ये डायरेक्टली ऊपर जाता है तो कैश में तो पड़ा हुआ है, बट आपको फ्यूचर्स में बाय करने के लिए 400 के ऊपर निकलते ही बाय करना है। 5-6 रुपये का टारगेट रहेगा और 2-2.5 रुपये का आप एक स्टॉप लॉस 400 के नीचे लगा लीजिएगा। तो विप्रो आपके लिए एक पहला स्टॉक होगा जो कि मेरे को काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पे अभी भी जगह इसमें है और मोमेंटम अच्छा है। बाकी नैस्डैक पे नज़र रखिएगा, अगर कोई करेक्शन मिल जाता है तो इवन बेटर आपको अच्छी एंट्री मिल जाएगी, क्योंकि टारगेट तो वही है और सस्ता मिलेगा तो फिर आपका स्टॉप लॉस छोटा होकर टारगेट बड़ा हो जाएगा। तो एक स्टॉक हो गया विप्रो। दूसरा स्टॉक दोस्तों कल के लिए यहाँ पे मेरी नज़र में जो आया वो है महिंद्रा एंड महिंद्रा। काफ़ी ज़्यादा टाइम के बाद ये स्टॉक नज़र में आया है। इसमें आप देखोगे एक फ्लैग पैटर्न, एक ऊपर गया, उसके बाद ये यहाँ पे पॉज लिया इसने और उसके बाद अब इसने ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रहा है। तो इसमें टारगेट तो पहला तो यही था, बट इसने आ, और ऊपर जाना होगा तो ये टारगेट्स भी इसके आराम से आ सकते हैं। तो ये एक आप यहाँ पे बड़ा अच्छा पैटर्न देख पा रहे होगे। इस पैटर्न के हिसाब से अगर आपको लगता है कि ये ऊपर जाएगा तो आप इसको ट्रेड में पकड़ सकते हो। तो महिंद्रा एंड महिंद्रा में बात रही एंट्री कहाँ पे करें, तो एंट्री अच्छी एंट्री रहेगी 1580 के ऊपर, 1580 के ऊपर आज के हाई के आसपास। अगर उसके ऊपर इसको निकलेगा तभी ये और ऊपर जाएगा, तो आज के हाई के आसपास एंट्री करते हो तो 10 या 15 रुपये का स्टॉप लॉस और टारगेट आपको 15 के सामने 30 रुपये, 40 रुपये, 50 रुपये इतने मिल सकते हैं आराम से 1 से 2 दिन होल्ड करने पे। तो महिंद्रा एंड महिंद्रा अच्छा स्टॉक लग रहा है, यहाँ पे पैटर्न काफ़ी अच्छा है, इस पर आप नज़र रखिएगा। और ये अपने रेंज के अपर एंड के पास एक बार दोबारा टेस्ट करने जाए इस एरिया को, काफ़ी लाइकलीहुड है। अब वो सवाल यही है कि ये मार्केट अगर कोई करेक्शन आता है तो थोड़ा सा गिरेगा फिर जाएगा, तो नज़र आप तब भी रख सकते हो, क्योंकि अगर गिरते हैं विप्रो या महिंद्रा तो इसको तब भी कोई ख़राबी नहीं है। तीसरा और आखिरी स्टॉक दोस्तों यहाँ पे रहेगा Indus I N D bank. Indus I N D bank का चार्ट आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए इंडस I N D bank के अंदर हमने एक फेक ब्रेकआउट का कॉन्सेप्ट होता है वो आता हुआ देखा है। यहाँ पे ब्रेकआउट आया है बट कुछ भी सस्टेनेंस नहीं है, गैप अप भी खुला बट टिका नहीं है। अभी इंडस इंड बैंक अगर नीचे आ जाता है वापस 1485 के, काफ़ी लोग लाइव में मुझे इसके बारे में पूछते हैं ये ले लें क्या, ये रिकमेंड हो रहा है यहाँ पे वहाँ पे। मैंने यही बोला था ये थोड़ा सा फंसा सकता है जिस तरह का इसका स्ट्रक्चर है, तो अभी तक गया नहीं है। अगर ये मैं आपको लेवल बोल रहा हूँ उसके नीचे ही काम करना है, fifteen eight, fourteen eighty, eighty five इस एरिया में इसको शॉर्ट मार सकते हो। उस केस में आपका स्टॉप लॉस 1500 के ऊपर होना चाहिए, डेढ़ परसेंट का स्टॉप लॉस रहेगा, बट टारगेट जो है 1400 का रहेगा। ये तभी होगा जब मार्केट वीक होती है। मैं हर रोज़ ये बात बोलता हूँ टुवर्ड्स दी एंड कि अगर आपको मार्केट पॉजिटिव लगती है तो दो बाई के स्टॉक दिए उन पर फोकस करें। मार्केट का सेंटीमेंट ख़राब है तो ये सेलिंग में अच्छा है, इस पर फोकस करें या इससे मिलते जुलते चार्ट अपने रिसर्च करके खुद ढूंढें। तो जिन स्टॉक्स में आपको स्ट्रॉन्ग दिख रहा है वो मार्केट अगर स्ट्रॉन्ग है तो, तो उनमें पार्टिसिपेट करो, जब मार्केट वीक है तो जो वीक स्टॉक लग रहे हैं या शॉर्ट के लिए अच्छे लग रहे हैं उन पर फोकस करो। तो अपनी दो वॉच लिस्ट आप हमेशा बना के रख सकते हो, एक बाय की और एक सेल की। दोस्तों ये थे मेरे स्टॉक्स इंडेक्स पे व्यू कल के लिए। उम्मीद करूँगा आपका दिन बहुत अच्छा जाए and I will try my best कि मैं कल भी लाइव आ पाऊँ आपके पास, सुबह ही आ जाऊँगा अगर मार्केट से पहले कुछ भी दिक्कत नहीं रही तो। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मैं चाहूँगा चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि कोई भी वीडियो आए नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दो वीडियोज़ के लिंक भी डालें स्क्रीन पर, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो देख लीजिए, जानकारी को और बढ़ाइए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए। हरे कृष्णा। और चैनल पर जुड़े रहें, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you दोस्तों।